Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आजकल इंटरनेट पे एक ट्रेंडिंग वीडियोस चल रही हैं, वो कौन सी है? हैक वीडियोस। हर कोई हैक वीडियो अपलोड कर रहा है, आप लोगों को बहुत ज्यादा पसंद आ रही है। तो मेरा मन के यार मैं भी कोई हैक वीडियो ट्राई करती हूँ, मैं भी अपलोड करती हूँ। होप आप लोगों को पसंद आए। एंड अगर आप लोगों को पसंद आएगी तो इन फ्यूचर मैं और अपना you know दिमाग लगा लगा के अच्छी अच्छी हैक वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आती रहूंगी। तो आज की हैक वीडियो में आप क्या देखने वाले हो? Right now you can see my face. आपको लग रहा है कि मैं अगले 10 या 15 मिनट के अंदर कहीं घूमने जा सकती हूँ? So dull, so dry and so lifeless face लग रहा है। तो इसको कैसे फटाक से इतना स्टाइलिश लगे कि आप अगले 10 या 15 मिनट के अंदर अंदर अगर बाई चांस शाम को अगर आपने अपने फ्रेंड्स के साथ कोई मूवी देखने चल जाना है, घूमने जाना है, इन केस अगर आपने सुबह सुबह कोई काम पे जाना है, आपके पास सिर्फ 10 टू 15 मिनट्स का टाइम है, लेकिन आप ऐसे दिख रहे हो तो आपने कैसे बिल्कुल 10-15 मिनट में स्टाइलिश लगना है, तो फटाफट से डियर ये वाले हैक्स को आप लोग ट्राई करना। मुझे कमेंट बॉक्स में बताना जरूर कि आपको ये मेरे हैक्स थोड़े से भी थोड़े से भी यूजफुल लगे, तो इन फ्यूचर में और हैक वीडियो लेके आती रहूंगी। Now let's get started.
Hack number one है कि जब भी आप अपना मेकअप करो, अगर आप चाहते हो वो बिल्कुल सुंदर ग्लोई नजर आए, फ्रेश नजर आए, तो आपने अपना फेस को वॉश करना है, उसी के बाद आपने अपना मेकअप करना है। दो घंटे अगर हो चुके हैं कि आपने अपने मुंह को धो लिया है, अगर आप दोबारा फेस वॉश नहीं यूज करना चाहते हो तो मत यूज करो, आप फेस वॉश पाउडर यूज कर सकते हो। ये मेरा खुद का घर का बनाया हुआ फेस वॉश पाउडर है। तो अगर मुझे दो घंटे हो जाते हैं लेकिन अगर मैंने मेकअप करना है तो मैं दोबारा अपना फेस वॉश के साथ मुंह नहीं धोती हूँ, मैं फेस वॉश पाउडर के साथ धो लेती हूँ। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाके देख लेना। बहुत सही वाला फेस वॉश पाउडर है, देख सकते हो इंस्टेंटली मेरे फेस के ऊपर नेचुरल ग्लो आ गया, थोड़ी सी स्क्रबिंग भी होगी एंड uh, बिल्कुल फ्रेश होगी मेरी स्किन। हैक नंबर टू है, अगर आप बाहर जाना चाहते हो तो अगर आप थोड़ा सा अपने अच्छा अगर आपने अपने लुक को करना है तो आप अपने चश्मे को थोड़ा सा साइड कर लो एंड आप लेंस लगा लो। कलर्ड लेंसेज अगर आपके पास हैं तो और बेटर वाला ऑप्शन है। मेरे पास ब्राउन कलर के लेंसेज हैं एंड ये है मेरे ऑक्सीमैक्स ब्रांड के। हैक नंबर थ्री, जितना भी अगर आप लेट हो रहे हो लेकिन आप अपनी स्किन केयर करनी बिल्कुल भी मत भूलो। स्किन केयर करोगे ना बहुत सुंदर से आपका ग्लो आएगा आपकी स्किन के ऊपर। मैंने गुड वाइब्स का मलबरी टोनर अप्लाई किया था, अब मैं अप्लाई करूंगी गुड वाइब्स की Saffron क्रीम। सबके प्रोडक्ट्स के परचेज लिंक्स आपको मिल जाएंगे। स्किन केयर करोगे तो आपका फ्लॉलेस मेकअप लगेगा, आपकी स्किन फ्लॉलेस लगेगी। तो कम मेकअप भी लगाओगे ना तो, तो भी आपका मेकअप अच्छी तरह से ग्लो करेगा आपके फेस के ऊपर। थोड़े से लिप बाम लगा लूंगी डेफिनेटली, ताकि आपके लिप्स भी सुपर प्लम्प एंड हाइड्रेटेड और पिंक नजर आए। अगर आपको नेचुरल ग्लो चाहिए तो हैक नंबर थ्री आपने यूज करना है। आपने कोई डुई फिनिश वाला आपने प्राइमर यूज कर लेना। उससे क्या होगा कि अगर आप इतना ज्यादा हाईलाइटर नहीं भी लगाओगे ना तो भी आपकी स्किन नेचुरली ग्लो करेगी। आप एट the end देखना मैं बहुत कम हाईलाइटर लगाऊंगी फिर फिर भी मेरी स्किन ग्लो करेगी। तो अब मैं अप्लाई कर रही हूँ मेकअप रेवोल्यूशन की फास्ट बेस स्टिक। ये फुल कवरेज स्टिक है। बाय the way मैंने जो प्राइमर लगाया था अभी वो था वेट एंड वाइल्ड का प्राइमर।
एंड इसको बस मैं थोड़ा थोड़ा लगाऊंगी, ये फुल कवरेज है। एंड मैं हैंड्स के साथ ब्लेंड कर लूंगी। हैंड्स में थोड़ी सी वार्मनेस होती है, गर्मी होती है तो बहुत जल्दी आपका ब्लेंड हो जाता है और अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाएगा। विंटर्स के लिए ये वाली फास्ट बेस स्टिक जो है मेकअप रेवोल्यूशन की बहुत सही है। अब मैं पाउडर्स के साथ इसकी कॉम्पैक्ट पाउडर के साथ सेटिंग कर लूंगी ताकि मेरा बिल्कुल भी मेकअप केकी ना लगे और अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाए। ज़्यादा नहीं लगाऊंगी ताकि थोड़ी सी ग्लोई एंड डुई फिनिश लगनी चाहिए स्किन के ऊपर। नेक्स्ट हैक है, आपने अपने आईब्रोज को करना ही करना है, चाहे आप जितना मर्जी लेट हो जाओ, थोड़ा सा फटाफट आप अपने आईब्रोज को कर लो, क्योंकि अगर आपके आईब्रोज किए होंगे तो आधा से ज़्यादा मेकअप तो डियर आपका वहीं पे कंप्लीट लगना शुरू हो जाता है। आईब्रोज करने के बाद थोड़ा सा स्पूली के साथ आप कर लो ताकि नेचुरल सी लुक नजर आए, आपका आईब्रो पाउडर अच्छी तरह से स्प्रेड हो जाए। अब मैं यूज़ करूंगी वेट एंड वाइल्ड की kit, orange brown colour use करूंगी। बस अपनी पूरी आईलिड के ऊपर स्प्रेड कर दूंगी। मैं आई शेडो में ज़्यादा टाइम नहीं लगा रही, लेकिन देखने वाले को लगेगा कि इसने बहुत टाइम लगाया है। ब्राउन कलर के साथ स्प्रेड कर दिया। अब मैं थोड़ा सा शाइनी कलर लूंगी इसमें से, गोल्डन कलर सा, एंड बस अपनी लिड के ऊपर प्लेस करूंगी फिंगर्स की हेल्प से, और एक बार मैं अपनी क्रीज को दोबारा से बिल्ड कर लूंगी। That's it, मेरा आई शेडो लुक बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। स्टे क्वर्की का आई लव you to काजल लगा लूंगी मैं। काजल लगाना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट हैक आपका यही है, काजल लगाओगे तो आपकी आंखें थोड़ी सी बड़ी बड़ी लगती हैं, सुंदर सुंदर लगेंगी। और अपर वाटर लाइन पे, लोअर वाटर लाइन पे जरूर लगाना। अपर वाटर लाइन पे कुछ लोग छोड़ देते हैं, वो गलत चीज है, आप अपर वाटर लाइन पे जरूर लगा लेना। नेक्स्ट हैक है, अगर आप चाहते हो कि आपका लोअर वाटर लाइन का काजल स्मज ना करे तो आपने उसको अच्छी तरह से स्मज कर लेना है पाउडर के साथ, एंड उससे बहुत अच्छी ब्यूटीफुल सी स्मोकी लुक भी आ जाएगी आपकी लोअर वाटर लाइन पे। नेक्स्ट हैक है, अगर आपने मस्कारा लगाना है और अगर आप नहीं चाहते आप फॉल्सीज वगैरह अप्लाई करो तो आप पहले अपनी लैशेस को ज़रूर कर्ल कर लो, उससे बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाएगा। अगर आप फॉल्सीज नहीं भी लगाना चाहते तो, तो भी आपका काम चल जाएगा एंड आपकी नेचुरल सी बहुत ब्यूटीफुल सी आपकी लैशेस फ्लॉन्ट करेंगी। ये मोडा का सुपर शॉक मस्कारा था, आप देख सकते हो दोनों आईज में डिफरेंस। अब मैं फेस पैलेट यूज करूंगी फेसेस की, इसके साथ मैं सिर्फ ब्लश लगाऊंगी, कॉन्टूरिंग नहीं करूंगी। अच्छी तरह से स्माइल करूंगी एंड ब्लश लगाऊंगी। थोड़ा सा ब्लश बहुत ज़रूरी होता है लगाना, इससे पिंकी ग्लो आता है और किसी को इतना पता भी नहीं लगेगा कि आपने ब्लश लगाया या फिर आपकी नेचुरली आपकी स्किन ग्लो कर रही है। हाइलाइटर के लिए डियर मैं इसी पैलेट में से थोड़ा सा लगाऊंगी फिंगर्स की हेल्प से, फिंगर्स की वार्मनेस के साथ वो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगा, मेरी स्किन के ऊपर अब अच्छी तरह से ग्लो नजर आएगा और मुझे ओवरडन भी नहीं करना पड़ेगा इसका। डे टाइम लुक है नेचुरल, अगर आपने करना है तो अपने फिंगर्स के साथ आप अप्लाई कर लो और जल्दी भी हो जाएगा आपका काम। आईब्रोज के नीचे भी लगाऊंगी एंड मैं inner corner of the eyes पे भी लगाऊंगी।
जितने ज़्यादा आप टूल्स करोगे थोड़ा सा आपको टाइम लगता है, लेकिन हैंड्स के साथ करोगे तो आपको थोड़ा जल्दी हो जाएगा। लिप्स को थोड़ा सा क्लीन कर लो। जब भी आप लिपस्टिक लगाते हो उससे क्या होगा, आपके फाउंडेशन का बीच में वाइटनेस नहीं आएगी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि फाउंडेशन की वाइटनेस आने लग जाती है। ये है ब्लू हेवन की सुपर स्प्लैश मैट लिपस्टिक। पहला शेड था प्लम डिजायर, अब ये है चॉकलेट मूड, बहुत प्यारा वाला शेड है। इनकी ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो में आई गेस पता नहीं ग्यारह महीने पहले बना चुकी हूँ, जब मैंने अपना चैनल स्टार्ट किया था तब बनाई थी। अब मैं एन वाई बे का मेकअप फिक्सर लगाऊंगी, बहुत सही वाला मेकअप फिक्सर है यार, काफ़ी टाइम तक आपका मेकअप को लॉक करके रखता है। अब छोटे छोटे से इयररिंग्स डालूंगी एंड अपनी रिंग्स डालूंगी। बालों का देखो मैं कुछ कर नहीं सकती क्योंकि मेरे हेयर्स थोड़े से मेसी थे, वॉश करने का टाइम नहीं था, लेकिन बाहर जाना था। तो आप क्या कर सकते हो, आप बालों को खुला मत छोड़ो, नहीं तो मेसी लुक नजर आएगी। अब थोड़ा सा साइड में ट्विस्ट कर लो और एक बड़ा सा you know pin लगा लो, क्योंकि अगर आप बालों को खुला छोड़ोगे, आपके बाल मैसी हैं तो वो अच्छे नहीं लगेंगे, तो अच्छे नहीं लगेंगे, इससे बेटर कि आप अपने बालों को टाई कर लो। मैंने दूसरे साइड भी ऐसे ही कर लिया, हल्का सा ट्विस्ट करके एंड मैं साइड साइड पोनी कर लूंगी। आप चाहो तो आप कोई भी हेयर स्टाइल कर सकते हो, ये मुझे सिंपल एंड ईजी लगा, ज़्यादा इसमें टाइम भी नहीं लगता है एंड बहुत जल्दी आप रेडी हो जाते हो। आप देख सकते हो मेरी स्टार्टिंग में मेरी शक्ल और अब की थोड़ा थोड़ा सा एटलीस्ट डिफरेंट तो आया, इतना ज़्यादा नहीं बट थोड़ा सा तो एटलीस्ट डिफरेंट आ ही चुका है। मेकअप लुक कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अगर आप इसमें थोड़ा सा और करना चाहते हो, अगर आपके पास थोड़ा सा और दो मिनट का टाइम है, तो आप पर्पल का आई मीगो पेंसिल है, ये कोल पेंसिल, इसके साथ मैं अपना आईलाइनर ड्रॉ करूंगी, क्योंकि अगर मैं लिक्विड आईलाइनर ड्रॉ करूंगी तो डियर उसमें बहुत टाइम लग जाता है। ये नेक्स्ट हैक है, अगर आपको लाइनर लुक चाहिए तो आप लिक्विड आईलाइनर नहीं काजल यूज करो।
ये है मेरा फाइनल लुक। आई होप आप लोगों को पसंद आ रहा है कि आपने देखा मैंने 10 मिनट के अंदर अंदर कैसे अपने लुक को चेंज कर लिया। बहुत सिंपल इजी वाला बिगनर फ्रेंडली मैंने मेकअप आप लोगों के साथ शेयर भी किया। बाकी बीच में थोड़े थोड़े से टिप्स भी थे, हैक्स जिसको हम बोलते हैं, वो भी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, फ्रेंड्स फैमिली सबके साथ शेयर करना, कमेंट बॉक्स में बताना जरूर है आपको वीडियो कैसी लगी। Till then bye.